Bayaan सत्रह। चपला कोई साधारण औरत नहीं थी। खूबसूरती और नज़ाकत के अलावा उसमें ताकत भी थी। दो चार आदमियों से लड़ जाना या उनको गिरफ़्तार कर लेना उसके लिए एक अदना सा काम था। शस्त्र विद्या को पूरे तौर पर जानती थी। अय्यारी के फन के अलावा और भी कई गुण उसमें थे। गाने और बजाने में उस्ताद, नाचने में कारीगर, आतिशबाजी बनाने का बड़ा शौक। कहाँ तक लिखें? कोई फन ऐसा न था जिसको चपला न जानती हो। रंग उसका गोरा, बदन हर जगह से सुडोल। नाजुक हाथ पांव की तरफ़ ख्याल करने से यही ज़ाहिर होता था कि इसे एक फूल से मारना खून करना है। उसको जब कहीं बाहर जाने की ज़रूरत पड़ती थी, अपनी खूबसूरती जानबूझकर बिगाड़ डालती थी या भेष बदल देती थी। अब इस वक्त शाम हो गई, बल्कि कुछ रात भी जा चुकी है। चंद्रमा अपनी पूरी किरणों से निकला हुआ है। चपला अपनी असली सूरत में चली जा रही है। अय्यारी का बटुआ बगल में लटका है, कमंद कमर में कसे और खंजर भी लगाए हुए जंगल ही जंगल कदम बढ़ाए जा रही है। तेज सिंह की याद ने उसको ऐसा बेकल कर दिया है कि अपने बदन की भी खबर नहीं। उसको ये मालूम नहीं कि वो किस काम के लिए बाहर निकली है या कहाँ जा रही है। उसके आगे क्या है, पत्थर या गड्ढा, नदी है या नाला, खाली पैर बढ़ाए जाना यही उसका काम है। आँखों से आँसू की बूंदें गिर रही है। सारा कपड़ा भीग गया है। थोड़ी थोड़ी दूर पर ठोकर खाती है। उंगलियों से खून गिर रहा है, मगर उसको इसका कुछ ख्याल नहीं। आगे एक नाला आया, जिस पर चपला ने कुछ ध्यान न दिया और धम्म से उस नाले में गिर पड़ी। सिर फट गया, खून निकलने लगा, कपड़े बदन के सब भीग गए। अब उसको इस बात का ख्याल हुआ कि वो तेज सिंह को छुड़ाने या खोजने चली है। उसके मुँह से झट ये बात निकली, हाय प्यारे, मैं तुमको बिल्कुल भूल गई। तुम्हारे छुड़ाने की फ़िक्र मुझको जरा भी ना रही। उसी की ये सजा मिली। अब चपला संभल गई और सोचने लगी कि वो किस जगह है। खूब गौर करने पर उसको मालूम हुआ कि रास्ता बिल्कुल भूल गई है और एक भयानक जंगल में आ फंसी है। कुछ क्षण के लिए तो वो बहुत डर गई, मगर फिर दिल को संभाला। उस खतरनाक नाले से पीछे फिरी और सोचने लगी, इसमें तो कोई शक नहीं कि तेज सिंह को महाराज शिवदत्त के अय्यारों ने पकड़ लिया है तो ज़रूर चुनारगढ़ ही ले गए होंगे। पहले वही खोज करती हूँ, जब न मिलेगा तो दूसरी जगह पता लगाऊँगी। ये विचार कर चुनारगढ़ का रास्ता ढूँढने लगी। हज़ार खराबी से आधी रात गुजर जाने के बाद रास्ता मिल गया। अब सीधे चुनारगढ़ की तरफ़ पहाड़ ही पहाड़ चल निकली। जब सुबह करीब हुई, उसने अपनी सूरत मर्द सिपाही की बना ली। नहाने धोने, खाने पीने की कुछ फ़िक्र नहीं, सिर्फ़ रास्ता तय करने की उसको धुन थी। आखिर भूखी प्यासी शाम होते चुनारगढ़ पहुँची। दिल में ठान लिया था कि जब तक तेज सिंह का पता न लगेगा, अन्न जल ग्रहण न करूँगी।
कहीं आराम न लिया इधर उधर ढूँढने और तलाश करने लगी। एकाएक उसे चालाकी सूझी। उसने अपनी पूरी सूरत पन्नालाल की बना ली और घसीटा सिंह अय्यार के डेरे पर पहुँची। हम पहले लिख चुके हैं कि छह अय्यारों में से चार अय्यार विजयगढ़ गए हैं और घसीटा सिंह और चुन्नीलाल चुनारगढ़ में ही रह गए हैं। घसीटा सिंह पन्नालाल को देखकर उठ खड़े हुए और साहत सलामत के बाद पूछा, कहो पन्नालाल, अब की बार किसको लाए? पन्नालाल ने कहा, इस बार लाए तो किसी को नहीं, सिर्फ़ इतना पूछने आए हैं कि नजीम यहाँ है या नहीं, उसका पता नहीं लगता। घसीटा सिंह ने कहा, यहाँ तो नहीं आया। पन्नालाल ने जवाब दिया, फिर उसको पकड़ा किसने? यहाँ तो अब कोई अय्यार नहीं है। घसीटा सिंह ने कहा यह तो मैं नहीं कह सकता कि वहाँ कोई अय्यार है या नहीं। सिर्फ़ तेज सिंह का नाम मशहूर था, सो कैद हो गए। इस वक्त किले में कैद पड़े रोते होंगे। पन्नालाल ने कहा, खैर, कोई अर्ज़ नहीं, पता लग ही जाएगा। अब जाता हूँ, रुक नहीं सकता। ये कहकर नकली पन्नालाल वहाँ से रवाना हुए। अब चपला का जी उठने लगा। ये सोचकर कि तेज सिंह का पता लग गया और वो यही मौजूद है, कोई हर्ज नहीं। जिस तरह होगा छुड़ा लेगी। वो मैदान में निकल गई और गंगा जी के किनारे बैठ अपने बटुए में से कुछ मेवा निकाल खाया। गंगा जल पी के निश्चिंत हो गई। तब अपनी सूरत एक गाने वाली की बनाई। चपला को खूबसूरत बनाने की कोई ज़रूरत नहीं थी। वो खुद ऐसी थी कि हज़ार खूबसूरतों का मुकाबला करे, मगर इस सबब से कोई उनको पहचान ले, अपनी सूरत बदलनी पड़ी। जब हर तरह से लेस हो गई, एक बंशी हाथ में ले राजमहल के पिछवाड़े की तरफ़ जा, एक साफ़ जगह देख बैठ गई और चढ़ी आवाज़ में एक बिरहा गाने लगी। एक बार स्वयं गाकर फिर उसी गीत को बंशी पर बजाती। रात आधी से ज़्यादा बीत चुकी थी। राजमहल में शिवदत्त महल की छत पर माया रानी के साथ मीठी मीठी बातें कर रहे थे। एकाएक गाने की आवाज़ उनके कानों में गई और महारानी ने भी सुनी। दोनों ने बातें करना छोड़ दिया और कान लगाकर गौर से सुनने लगे। थोड़ी देर बाद बंशी की आवाज़ आने लगी, जिसका बोल साफ़ मालूम होता था। महाराज की तबीयत बेचैन हो गई। जट लौंडी को बुलाकर हुक्म दिया, किसी को कहो, अभी जाकर जट महल के नीचे ले आए, जिसके गाने की आवाज़ आ रही है। हुक्म पाते ही पहरेदार दौड़ गए। देखा कि एक नाजुक बदन बैठी गा रही है। उसकी सूरत देखकर लोगों के होश हवास ठिकाने ना रहे। बहुत देर बाद बोले, महाराज ने महल के करीब बुलाया है और आपका गाना सुनने के बहुत मुश्तहक हैं। चपला ने कुछ इनकार न किया। उन लोगों के साथ साथ महल के नीचे चली गई और गाने लगी। उसके गाने ने महाराज को बेताब कर दिया। दिल को रोक न सके। हुक्म दिया कि उसको दीवान खाने में ले जाकर बैठाया जाए और रोशनी का बंदोबस्त करे। हम भी आते हैं।
महारानी ने कहा, आवाज़ से ये औरत मालूम होती है। क्या हर्ज है अगर महल में बुला ली जाए? महाराज ने कहा, पहले उसको देख समझ लें तो फिर जैसा होगा किया जाएगा। अगर यहाँ आने लायक होगी तो तुम्हारी भी खातिर कर दी जाएगी। हुक्म की देर थी, सब सामान लेस हो गया। महाराज दीवान खाने में जा बिराजे। बीबी चपला ने झुककर सलाम किया। महाराज ने देखा कि एक औरत निहायत हसीन, रंग गोरा, सुरमई रंग की साड़ी और धानी बुट्टीदार चोली दक्षिणी ढंग पर पहने, पीछे से लांग बांधे, खुला सा गडारीदार जूड़ा कांटे से बांधे, जिस पर एक छोटा सा सोने का फूल, माथे पर एक बड़ा सा रोली का टीका लगाए, कानों में सोने की निहायत खूबसूरत जड़ाऊ बालियाँ पहने, नाक में सरजा सी नथ, एक टीका सोने का और घुंघरूदार पटड़ी गुथन के गले में पहने और हाथ में गुंडी का कड़ा और चुंदेली जिसके ऊपर काली चूड़ियाँ, कमर में लच्छेदार करदनी और पैर में सांकड़ा पहने, अजब आन बान से सामने खड़ी है। गहना तो मुख्तसर है ही, मगर बदन की गठाई और सुडोड़ी पर इतना ही आफत हो रहा है। गौर से निगाह करने पर एक छोटा सा तिल ठुड्डी के बगल में देखा, जो चेहरे को और भी रौनक देता था। महाराज के होश जाते रहे। अपनी महारानी साहब को भूल गए जिस पर रिझे हुए थे। जट मुँह से निकल पड़ा, वाह, क्या कहना है। टकटकी बंद गई। महाराज ने कहा, आओ, यहाँ बैठो। बीबी चपला कमर को बल देती हुई हटखेलियों के साथ कुछ नजदीका सलाम करके बैठ गई। महाराज उसके हुस्न के रौब में आ गए। ज़्यादा कुछ कह ना सके, एक टक सूरत देखने लगे। फिर कहा, तुम्हारा मकान कहाँ है? कौन हो? क्या काम है? तुम्हारी जैसी औरत का अकेले रात के समय घूमना ताज्जुब में डालता है। उसने जवाब दिया, मैं ग्वालियर में रहने वाली पटलापा कत्थक की लड़की हूँ। रंभा मेरा नाम है। मेरा बाप भारी गवैया है। एक आदमी पर मेरा जी आ गया। बात की बात में वो मुझसे गुस्सा होके चला गया। उसी की तलाश में मारी मारी फिरती हूँ। क्या करूँ? अक्सर दरबारों में जाती हूँ कि शायद कहीं मिल जाए, क्योंकि वो भी बड़ा भारी गवैया है। सो ताज्जुब नहीं, किसी दरबार में हो। इस वक्त तबीयत की उदासी में यूँ ही कुछ गा रही थी कि सरकार ने याद किया। हाजिर हुई। महाराज ने कहा, तुम्हारी आवाज़ बहुत भली है, कुछ गाओ तो अच्छी तरह सुनो। चपला ने कहा, महाराज ने इस नाचीज पर बड़ी मेहरबानी की जो नज़दीक बुलाकर बैठाया और लौंडी को इज़्ज़त दी। अगर आप मेरा गाना सुनना चाहते हैं तो अपने मुलाजिम सपरदारों को तलब करें। वो लोग साथ दें तो कुछ गाने का लुत्फ़ आए। वैसे तो मैं हर तरह से गाने को तैयार हूँ।
ये सुनकर महाराज बहुत खुश हुए और हुक्म दिया, सपर्दा हाजिर किए जाएँ। प्यादे दौड़ गए और सपरदारों का सरकारी हुक्म सुनाया। वो सब हैरान हो गए कि तीन पहर रात गुजरे महाराज को क्या गुजरी है। मगर लाचार होकर आना ही पड़ा। आकर जब एक चाँद के टुकड़े को सामने देखा तो तबीयत खुश हो गई। कुड़े हुए आए थे, मगर अब खिल गए। जट साज मिला, करीने से बैठे। चपला ने गाना शुरू किया। अब क्या था? साज व सामान के साथ गाना, पिछली रात का समा, महाराज को भूत बना दिया। सपरदा भी दंग रह गए। तमाम इल्म आज खर्च करना पड़ा। बेवक्त की महफिल थी, इस पर भी बहुत से आदमी जमा हो गए। दो चीज़ दरबारी की गाई थी कि सुबह हो गई। फिर भैरवी गाने के बाद चपला ने बंद करके अर्ज़ किया, महाराज, अब सुबह हो गई। मैं भी कल की थकी हूँ क्योंकि दूर से आई थी। अब हुक्म हो तो रुखसत हूँ। चपला की बात सुनकर महाराज चौंक पड़े। देखा तो सचमुच सवेरा हो गया है। अपने गले से मोती की माला उतार कर इनाम में दी और बोले, अभी हमारा जी तुम्हारे गाने से बिल्कुल नहीं भरा है। कुछ रोज यहाँ ठहरो, फिर जाना। रंभा ने कहा, अगर महाराज की इतनी मेहरबानी लौंडी के हाल पर है तो मुझको कोई हर्ज रहने में नहीं। महाराज ने हुक्म दिया कि रंभा के रहने का पूरा बंदोबस्त हो और आज रात को आम महफिल का सामान किया जाए। हुक्म पाते ही सब सरंजाम हो गया। एक सुंदर मकान में रंभा का डेरा पड़ गया। नौकर मजदूर सब तैनात किए गए। आज की रात आज की महफिल थी। अच्छे आदमी सब इकट्ठे हो गए। रंभा भी हाजिर हुई, सलाम करके बैठ गई। महफिल में कोई ऐसा न था जिसकी निगाह रंभा की तरफ़ न हो। जिसको देखो लंबी साँसें भर रहा है। आपस में सब यही बातें करते हैं कि वाह, क्या भोली सूरत है, क्यों? कभी आज तक ऐसी हसीना तुम्हें दिखी थी? रंभा ने गाना शुरू किया। अब जिसको देखिए मिट्टी की मूरत हो रहा है। एक गीत गाकर चपला ने अर्ज़ किया, महाराज, एक बार नौगढ़ में राजा सुरेंद्र सिंह की महफिल में लौंडी ने गाया था। वैसा गाना आज तक मेरा फिर न जमा। वजह यह थी कि उनके दीवान के लड़के तेज सिंह ने मेरी आवाज़ के साथ मिलकर बिन बजाई थी। हाय, मुझको वो महफिल कभी न भूलेगी। दो चार रोज हुआ, मैं फिर नौगढ़ गई थी। मालूम हुआ कि वो गायब हो गया, तब मैं भी वहाँ न ठहरी, तुरंत वापस चली गई। इतना कह रंभा अटक गई। महाराज तो उस पर दिलो जान दिए बैठे थे। बोले, आजकल तो वो मेरे यहाँ कैद है, पर मुश्किल तो ये है कि मैं उसको छोड़ूँगा नहीं और कैद की हालत में वो कभी बिन न बजाएगा।
रंभा ने कहा, जब वो मेरा नाम सुनेगा तो ज़रूर इस बात को कबूल करेगा, मगर उसको एक तरीके से बुलाया जाए। वो अलबत मेरा संग देगा नहीं तो मेरी भी न सुनेगा क्योंकि वो बड़ा जिद्दी है। महाराज ने पूछा, वो कौन सा तरीका है? रंभा ने जवाब दिया, एक तो उसके बुलाने के लिए ब्राह्मण जाएँ और वो उम्र में बीस वर्ष से ज़्यादा न हो। दूसरे, जब वो उसको लाएँ, दूसरा कोई संग ना हो। अगर भागने का खौफ हो तो बेड़ी उसके पैर में पड़ी रहे, इसका कोई मुजायका नहीं। और तीसरे ये कि बिन थोड़ी उम्दा होनी चाहिए। महाराज ने कहा, ये कौन सी बड़ी बात है? इधर उधर देखा तो एक ब्राह्मण का लड़का चेतराम नामी उस उम्र का नज़र आया। उसे हुक्म दिया कि तू जाकर तेज सिंह को ले आ। मीर मुंशी को कहा, तू जाकर पहरे वालों को समझा दो कि तेज सिंह के आने में कोई रोक टोक ना करे। हाँ एक बेड़ी उसके पैर में ज़रूर पड़ी रहे। हुक्म पा चेतराम तेज सिंह को लेने गया और मीर मुंशी ने भी पहरे वालों को महाराज का हुक्म सुनाया। उन लोगों को क्या हर्ज था? तेज सिंह को अकेले रवाना कर दिया। तेज सिंह तुरंत समझ गए कि कोई दोस्त ज़रूर यहाँ आ पहुँचा है। तभी तो उसने ऐसी चालाकी की शर्त से मुझको बुलाया है। खुशी खुशी चेतराम के साथ रवाना हुए। जब महफिल में गए, अजब तमाशा नज़र आया। देखा कि एक बहुत सी खूबसूरत औरत बैठी है और सब उसी की तरफ़ देख रहे हैं। जब तेज सिंह महफिल के बीच में पहुँच गया, रंभा ने आवाज़ दी, आओ आओ तेज सिंह, रंभा कब से आपकी राह देख रही है? भला वो बिन कब भूलेगी जो आपने नौगढ़ में बजाई थी? ये कहते हुए रंभा ने तेज सिंह की तरफ़ देखकर बाई आँख बंद की। तेज सिंह समझ गए कि ये चपला है और बोले, रंभा, तू आ गई? अगर मौत भी सामने नज़र आती हो तो भी तेरे साथ बिन बजा के मरूँगा, क्योंकि तेरे जैसे गाने वाली भला कहाँ मिलेगी? तेज सिंह और रंभा की बात को सुनकर महाराज को बड़ा ताज्जुब हुआ, मगर धुन तो ये थी कि कब बिन बजे और कब रंभा गाए। बहुत उम्दी बिन तेज सिंह के सामने रखी गई और उन्होंने बजाना शुरू किया। रंभा भी गाने लगी। अब जो समा बंद गया उसकी क्या तारीफ़ की जाए। महाराज तो सकते की सी हालत में आ गए, औरों की कैफियत तो दूसरी हो गई। एक ही गीत का साथ देकर तेज सिंह ने बिन हाथ से रख दी। महाराज ने कहा, क्यों? और बजाओ। तेज सिंह ने कहा, बस, मैं एक रोज में एक ही गीत या बोल बजाता हूँ, इससे ज़्यादा नहीं। अगर आपको सुनने का ज़्यादा शौक हो तो कल फिर सुन लीजिएगा। रंभा ने भी कहा हाँ महाराज, यही तो इनमें ऐब है। राजा सुरेंद्र सिंह, जिनके ये नौकर थे, कहते कहते थक गए, मगर इन्होंने एक ना सुनी, एक ही बोल बजाकर रह गए। क्या हर्ज है, कल फिर सुन लीजिएगा। महाराज सोचने लगे कि अजब आदमी है, भला इसमें इसने क्या फ़ायदा सोचा है। अफसोस, मेरे दरबार में ये ना हुआ।
रंभा ने भी बहुत कुछ हर्ष करके गाना मौकूफ किया। सभी के दिल में हसरत बनी रह गई। महाराज ने अफसोस के साथ मजलिस दरखास्त की और तेज सिंह फिर उसी चेतराम ब्राह्मण के साथ जेल भेज दिए गए। महाराज को तो अब इश्क हो गया है कि तेज सिंह के बिन के साथ रंभा का गाना सुने। फिर दूसरे रोज महफिल हुई और उसी चेतराम ब्राह्मण को भेजकर तेज सिंह बुलाए गए। उस रोज भी एक बोल बजाकर उन्होंने बिन रख दी। महाराज का दिल न भरा। हुक्म दिया कि कल पूरी महफिल हो। दूसरे दिन फिर महफिल का सामान हुआ। सब कोई आकर पहले ही से जमा हो गए। मगर रंभा महफिल में जाने के वक्त से घंटे भर पहले दाव बचा चेतराम की सूरत बना कैद खाने में पहुँची। पहरे वाले जानते ही थे कि चेतराम अकेला तेज सिंह को ले जाएगा। महाराज का हुक्म ही ऐसा है। उन्होंने ताला खोलकर तेज सिंह को निकाला और पैर में बेड़ी डाल चेतराम के हवाले कर दिया। चेतराम यानी कि चपला उसको लेकर चलते बने। थोड़ी दूर जाकर चेतराम ने तेज सिंह की बेड़ी खोल दी। अब क्या था? दोनों ने जंगल का रास्ता लिया। कुछ दूर जाकर चपला ने अपनी सूरत बदल ली और असली सूरत में हो गई। अब तेज सिंह उसकी तारीफ़ करने लगे। चपला ने कहा, आप मुझको शर्मिंदा ना करें, क्योंकि मैं अपने को इतना चालाक नहीं समझती जितना आप तारीफ़ कर रहे हैं। फिर मुझको आपको छुड़ाने की कोई गरज भी न थी। सिर्फ़ Chandrakanta की बेमुरव्वत से मैंने ये काम किया। तेज सिंह ने कहा, ठीक है, तुमको मेरी गरज काहे को होगी? गरजू तो मैं ठहरा कि तुम्हारे साथ सपर्दा बना। जो काम बाप दादों ने न किया था, सो करना पड़ा। ये सुन चपला हंस पड़ी और बोली, बस माफ़ कीजिए, ऐसी बातें ना करिए। तेजसी ने कहा, वाह, माफ़ क्या करना, मैं बगैर मजदूरी लिए न छोड़ूँगा। चपला ने कहा, मेरे पास क्या है जो मैं दूँ? तेज सिंह बोले, जो कुछ तुम्हारे पास है, वही मेरे लिए बहुत है। चपला ने कहा, खैर, इन बातों को जाने दीजिए और ये कहिए कि यहाँ से खाली हाथ ही चलिएगा या महाराज शिवदत्त को कुछ हाथ भी दिखाइएगा। तेजसी ने कहा, इरादा तो मेरा यही था, आगे तुम जैसा कहो। चपला ने कहा, ज़रूर, कुछ करना चाहिए। बहुत देर तक आपस में सोच विचार कर दोनों ने एक चालाकी ठहराई, जिसे करने के लिए ये दोनों उस जगह से दूसरे घने जंगल में चले गए।